जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, 7 सितंबर की रहने वाली है इस बार कृष्ण जन्माष्टमी। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन आपको कुछ चीज़ें भगवान कृष्ण को समर्पित करनी है। इस दिन ग्रहण का योग बहुत ही अच्छा है और सात राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण का जन्म उत्सव मनाया जाता है। भगवान कृष्ण अपने भक्तों की मनोकामना पूरी करते हैं। जिनको संतान का सुख नहीं मिला है या धन प्राप्ति नहीं हो पा रही है, प्रत्येक कार्य में अड़चनें आती हैं, उनको कृष्ण जन्माष्टमी के दिन निम्न उपाय करने चाहिए। सबसे पहले सुबह स्नान आदि करने के बाद में भगवान कृष्ण को स्नान कराएं। स्नान कराने के बाद में सुंदर वस्त्र पहनाएं, चंदन का टीका लगाएं। एक बार सुबह स्नान कराने, एक बार रात को 12 बजे स्नान कराए जाते हैं जब जन्म होता है भगवान का। स्नान कराने के बाद में भगवान को मोर पंख अर्पण करें। पुत्र प्राप्ति के लिए इस दिन भगवान को मोर पंख अर्पण किए जाते हैं। धन प्राप्ति के लिए भी मोर पंख अर्पण किए जाते हैं। सफलता के लिए और संतान प्राप्ति के लिए बांसुरी भी भगवान को अर्पण की जाती है। तो मोर पंख, बांसुरी और खीरा, ये चीज़ें भगवान को अर्पण करनी है। मक्खन मिश्री का भोग लगाना है। भगवान के सामने बैठ कर के ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करें। जितना संभव हो सके उतना आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करना है। भगवान के सामने आप इस दिन हवन भी कर सकते हैं। भगवान के सामने अपनी इच्छा बोलनी है और सभी राशि वाले भगवान को बांसुरी, मयूर पंख, खीरे का प्रसाद, मक्खन मिश्री जरूर अर्पण करें और खीरे का प्रसाद खाना भी है। भगवान कृष्ण को जन्माष्टमी दिन खीरा चढ़ा करके जो खाते हैं उन्हें पुत्र प्राप्ति का योग बन जाता है। इस दिन भगवान के स्नान का जो जल होता है वह प्रसाद के रूप में लेना चाहिए, वह चरणामृत होता है। कृष्ण जन्माष्टमी का उत्सव पूरे विश्व में, भारत से नहीं पूरे विश्व में धूमधाम से मनाया जाता है। भगवान श्री कृष्ण का जन्मोत्सव पूरे उत्साह के साथ मनाया जाता है। इस दिन ग्रहण की स्थिति बहुत ही अच्छी है। इस दिन ग्रहण की स्थिति इतनी अच्छी है कि आप अगर भगवान को तुलसी पत्र, खीरा अर्पण करते हैं, भगवान के सामने इस दिन अनुष्ठान करते हैं, छोटा सा हवन करते हैं, भगवान को बंसरी, मयूर पंख अर्पण करते हैं, तो आपकी मनोकामना पूरी होने से कोई नहीं रोक सकता। इस दिन भगवान के सामने 11 मोर पंख चढ़ाएं और उसमें से एक मोर पंख भगवान के सामने रख दें, बाकी मयूर पंख आप पूरे घर में लगाएं। इस दिन भगवान के सामने अपनी इच्छा बोल करके तुलसी पत्र जरूर अर्पण करना चाहिए। तुलसी पत्र भगवान को जरूर अर्पण करना चाहिए। कई राशियों का योग तो इस दिन बहुत ही अच्छा है, जिसमें से मेष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, मकर, कुंभ और मीन राशि, ये राशियां हैं इस दिन बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। तो कृष्ण जन्माष्टमी का उत्सव आने वाला है, दिन आने वाला है जो सबसे बड़ा साल का दिन होता है। इस दिन धूमधाम से भगवान श्री कृष्ण का जन्म उत्सव मनाएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय।